ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मेरे चैनल पर आप सभी का पुनः स्वागत है। आशा करता हूँ कि कोरोना महामारी से आप और आपका परिवार पूरी तरह से सुरक्षित होगा। ये प्रोग्राम है 26 april 2021 मंडे के rashifal के बारे में। यह rashifal jyotish और Tarot दोनों को मिलाकर दिया जाएगा। तो आइए देखते हैं क्या होगा 12 राशियों का हाल Tarot और jyotish के साथ। शुरू करते हैं एरीज यानी कि मेष राशि से। करियर के लिए आज का दिन आपका अच्छा रहेगा। एक्सपेंसेस आज आपके थोड़े ज़्यादा होंगे, बढ़ेंगे एक्सपेंसेस। हो सकता है आपको अपने फादर को किसी कारणवश, किसी छोटी मोटी बीमारी से के कारण हॉस्पिटल लेके जाना पड़े। आपके मदर और आपके भाई बहन को भी आज इन्फेक्शन का काफ़ी खतरा है, तो आपको सबको सचेत कर देना है। यदि आप मेष लग्न या राशि के जातक हैं, देख रहे हैं, तो सबको सचेत कर दीजिए। आप एरीज वालों को आज सच में बहुत संभल के रहने की ज़रूरत है, उनको और खासकर उनके घर वालों को। पैसे खर्च होने की संभावना बहुत ज़्यादा है और पैसा आएगा भी, लेकिन साथ ही साथ चला भी जाएगा। आपका Tarot देख लेते हैं आज का। आपका Tarot है सेवन ऑफ स्वॉर्ड्स। क्या बताता है ये? आज आपको थोड़ा धोखा मिलने की संभावना कुछ ज़्यादा है। जब आपको लग रहा होगा कि अब कुछ इससे बुरा नहीं हो सकता, तो एक और बुरी खबर आ जाएगी। आपको यही एडवाइस करूंगा कि आज जितनी चादर उतने ही पैर फैलाएं, यानी कि <clears throat> चादर से ज़्यादा फैल फैला, पैर फैलाने की कोशिश ना करें। ये आप हर संदर्भ में ले सकते हैं, अपने एक्सपेंसेस में, अपने डिज़ायर्स में, हर चीज़ में इस चीज़ को आज के दिन आप अप्लाई कर सकते हैं। आपका शुभ कलर है येलोइश रेड, शुभ अंक है वन यानी कि एक, भाग्य प्रतिशत है चालीस प्रतिशत। आपको क्या करना है, सुबह सुबह हनुमान बाहुक का दो बार पाठ कीजिए, आपका दिन शुभ रहे। चलते हैं अगली राशि यानी कि टॉरस यानी कि वृषभ। <clears throat> आज आपका फोकस अपने पार्टनर पर थोड़ा ज़्यादा रहेगा, पर आप बात उनसे करेंगे तो एडवाइस देना शुरू हो जाएंगे और यह एडवाइस आपकी बहुत पॉजिटिवली ली नहीं जाएगी आपके पार्टनर द्वारा। तो अल्टीमेटली क्या होगा, आप भले ही अच्छा बन के एडवाइस देने की कोशिश करें, लेकिन वहाँ से उसका रिटेलिएशन अच्छा नहीं होगा। तो कोशिश करिए एडवाइस ना ही दीजिए, क्योंकि वो एंड अप एज अ झगड़े में ही एंड अप होगा। तो कोशिश करिएगा कि ज़्यादा ही एडवाइस ना देना शुरू कर दें अपने पार्टनर को आज आप। <clears throat> पैसा आने का योग है, पर साथ ही एक्सपेंसेस भी आज आपके काफ़ी ज़्यादा होंगे। हो सकता है मदर की मेडिसिन्स पे या मदर के इलाज पे या किसी घर वाले की ही मेडिकल एक्सपेंसेस पे आज आपका खर्चा होने वाला है। <clears throat> करियर वाइज आज हो सकता है थोड़ा दिन लकी हो, कुछ अच्छी न्यूज़, कुछ लक आपका आज काम कर जाए करियर के फील्ड में। घर में ओवरऑल थोड़ा गुस्से वाला माहौल रहेगा आज, हर कोई थोड़ा नॉर्मल से ज़्यादा गुस्सा करेगा आज। देख लेते हैं आपका आज का Tarot क्या है। आपका Tarot है फाइव ऑफ कप्स। क्या बताता है ये? इमोशनली अनसर्टेन रहेंगे आप, इमोशनली अनसर्टेन, कंफ्यूज नहीं, अनसर्टेन रहेंगे। सर्टेनिटी नहीं है आपके इमोशनल लाइफ में आज, आज के दिन। अपने फेलियर्स पे ही फोकस करना स्टार्ट कर देंगे आज आप, बल्कि एक अपॉर्चुनिटी जो सामने है, जो दिखाई दे रही है, उस पे आज आप फोकस नहीं करेंगे, पर जो फेलियर्स आप झेल चुके हैं अपनी लाइफ में उस पे फोकस करेंगे। उसके कारण गिल्ट फील करेंगे, थोड़ा गिल्टी प्लेजर लेंगे आज आप। लेकिन जो एक अपॉर्चुनिटी दिख रही है सामने, हाँ इससे बहुत अच्छा हो सकता है, शायद आज उस पे आपका फोकस नहीं रहेगा। <clears throat> यह यह भी दिखाता है कि किसी कारण आप, यदि किसी ने आपको हर्ट किया है पीछे, तो ये कार्ड यह बोल रहा है कि फॉरगेट, फॉरगेट एंड फॉरगिव वाला रूल अपनाइए, अदरवाइज ये आपको जिंदगी भर तंग करता रहेगा। तो आज सोचिए उसके बारे में और आज ही सोचकर ख़त्म कर दीजिए, किसी ने भी आपको हर्ट किया हो तो, क्योंकि आगे वो आपको ही प्रॉब्लम देने वाला है। <clears throat> आपका शुभ अंक है टू यानी कि दो, शुभ कलर है व्हाइट, भाग्य प्रतिशत फिफ्टी परसेंट। आपको क्या करना है आज? आप सरस्वती माता की पूजा कर सकते हैं उनके विशिष्ट मंत्रों से। एक मंत्र आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डाल दूंगा। आपका दिन शुभ रहे। चलते हैं Gemini यानी कि मिथुन। इमोशनली और फिजिकली दोनों ही तरह से आज आपका दिन अच्छा नहीं है। इमोशनली थोड़ा वियर्ड फीलिंग कर, फीलिंग आज आपकी रहेंगी, वियर्ड फील करेंगे आज आप बहुत।
कभी कुछ कभी कुछ, मतलब कि बहुत ही वियर्ड फीलिंग्स आज आपको आएंगी। आज आपको अपने पार्टनर की एक ऐसी साइड देखने को मिलेगी जिससे आप सरप्राइज हो जाएंगे, but not in a good way. आपने शायद एक्सपेक्ट नहीं किया था कि वो ऐसे भी हो सकते हैं। ये यूजुअली ये उनके लिए कह रहा हूं जो नए नए रिलेशनशिप में आए हैं, बट मैरिड लोगों के साथ भी ऐसा हो सकता है कि एक अनएक्सपेक्टेड साइड आज आपको अपने पार्टनर की देखने को मिले। आप मेल हैं तो फीमेल की और फीमेल है तो आपके मेल पार्टनर की। करियर के लिए, जॉब के लिए, बिजनेस के लिए अच्छा दिन है, आ, लेकिन एक्सपेंसेस हो सकते हैं आज कुछ ज़्यादा हो सकता है। आपको अपनी बॉडी पे थोड़ा, अब अपनी बॉडी के नीड्स के लिए थोड़ा एक्सपेंस आज करना पड़ जाए। देखते हैं आपका Tarot क्या है आज का। आपका Tarot है थ्री ऑफ कप्स। क्या बताता है ये? बोलता है कि मैनेजरियल लेवल पे यदि आप जॉब करते हैं तो आज आपका दिन बहुत अच्छा होगा। मैनेजमेंट में है, अच्छे लेवल पे हैं यदि, तो पिछले कुछ टाइम में कुछ एफर्ट्स डाले हुए हैं तो उसका आज बहुत अच्छा आउटकम आएगा। <clears throat> बट आपका सारा फोकस वर्क पे ही है, इसलिए जो आपकी फिजिकल लाइफ है, इमोशनल लाइफ है, रोमांटिक लाइफ है, वो सब आज थोड़ा बहुत सफ़र करेगी, तो उस पर भी थोड़ा ध्यान दीजिएगा, बैलेंस बना के चलिएगा। आज आपको अपने बॉसेस से, सुपीरियर्स से, मल्टीनेशनल कंपनी में काम करते हैं तो सीईओ से या अच्छे जो बड़े लेवल पे ऑफिसर्स होते हैं उनसे कुछ एप्रिसिएशन मिल सकती है जो आपको करियर में हेल्प करेगी। आपका शुभ अंक है फाइव, शुभ कलर है लाइट ग्रीन, भाग्य प्रतिशत 65% है। आपको क्या करना है, आपको शिव मंदिर जाना है, शिव जी की पूजा तो करनी है, साथ में कार्तिक कार्तिकेय जी का भी जलाभिषेक करके आए। यदि नहीं जा सकते, लॉकडाउन लगा हुआ है यदि आपके शहर पे, तो आजकल बहुत जगह लॉकडाउन लग रहे हैं, तो घर से ही कार्तिक जी का स्मरण कीजिए सुबह सुबह, आपका दिन शुभ रहे। चलते हैं काल चक्र की अगली राशि कैंसर यानी कि कर्क। आपकी नींद डिस्टर्ब्ड रहेगी, सुबह उठने में बहुत दिक्कत होगी आपको आज। बिजनेस करते हैं, ट्रेड है कुछ आपका, तो आज आपका दिन अच्छा है। आज यदि आप माँ बाप हैं, पेरेंट्स हैं, तो आज आपको अपने बच्चों के डिज़ायर पूरे करने के लिए अच्छा खासा खर्चा करना पड़ सकता है।
आज यदि इन्वेस्टमेंट की कहीं सोच रहे हैं तो आज भूल जाइए, अभी आज तो बिल्कुल मत कीजिएगा। आपका Tarot देख लेते हैं आज का। आपका Tarot है द वर्ल्ड कार्ड. अच्छा कार्ड है, एक सेटिस्फैक्शन की फीलिंग है आज आप में, सेटिस्फाइड रहेंगे, कंटेंटमेंट की फीलिंग रहेंगे रखेंगे अपने अंदर। दुनिया की स्पीड से आपको फ़र्क नहीं पड़ता, दुनिया किस स्पीड पे जा रही है, आपके साथ वाले किस स्पीड पे जा रहे हैं, उससे आज आपको फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन यहीं पे आपको थोड़ा संभलने की ज़रूरत है, because uh, आपको you have to buckle up कि आगे आने वाले चैलेंजेस हैं उसके लिए आपको तैयारी करना शुरू करना है। हाँ, आपका प्लान पूरा है, लेकिन वो प्लान एग्जीक्यूट, वो प्लान तब तक रिजल्ट नहीं देगा जब तक आप उसका अच्छा एग्जीक्यूशन नहीं करेंगे। तो आपको towards the execution of that plan आज सोचना पड़ेगा। बहुत हो गया कंटेंटमेंट वाली फीलिंग, ठीक है, अच्छा है, लेकिन उसके बारे में भी साथ में पैरेलली सोच के चलें। फ्यूचर के लिए प्रिपेयर रहना पड़ेगा और आज से प्रिपरेशन शुरू कर दें। प्लान कैसे एग्जीक्यूट करने हैं उसका शुरुआत आज से हो जानी चाहिए। आपको क्या करना है, सुबह सुबह संतोषी माता की कोई भी आरती सुनिए। आपका शुभ अंक है तीन यानी कि थ्री। शुभ कलर है केसरिया, सेफ्रन। भाग्य प्रतिशत साठ, सिक्सटी परसेंट। चलते हैं काल चक्र की अगली राशि यानी कि लियो, सिंह राशि। हेल्थ वाइज आज का दिन अच्छा नहीं है। यदि आप 50 प्लस हो चुके हैं तो आपको आज बीपी की प्रॉब्लम हो सकती है, हार्ट रिलेटेड, दिल से संबंधित कोई प्रॉब्लम हो सकती है। ऑलरेडी यदि आपको कोई ऐसी प्रॉब्लम है तो आज बहुत संभल के रहिएगा। घर के रेनोवेशन के बारे में भी आज आप सोच सकते हैं, या फिर यदि आपके पास कोई व्हीकल है तो उसका अपग्रेडेशन के बारे में आज आप सोच सकते हैं। धन योग है पर बहुत स्ट्रांग नहीं है, मतलब कि जितना आप एक्सपेक्ट कर रहे थे उस उससे कम ही आएगा। सपोज आप हज़ार रुपये एक्सपेक्ट कर रहे थे तो शायद साढ़े पाँच सौ या छः सौ रुपये ही आ पाए आज आपका आज का। हाँ, लेकिन आपको आज अपने बच्चों के लिए थोड़ा इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, मोस्ट प्रोबेबली उनके स्टडी पे। आज आपका Tarot देख लेते हैं। आपका Tarot है seven of wands. Work, career, career पे आज आपका थोड़ा फोकस रहेगा और फोकस करना भी चाहिए। करियर में आज ऐसी सिचुएशन आ सकती है जिसके लिए शायद आप अंडर प्रिपेयर्ड हो। आपको ऐसी सिचुएशन मिल सकती है जिसके लिए आप रेडी ही ना हो। आपको अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखने में बहुत प्रॉब्लम आएगी, कोई एक्सेप्ट ही नहीं करेगा और हर कोई ऑब्स्ट्रक्ट करेगा आपका पॉइंट ऑफ व्यू।
यह यह बता रहा है कि शायद आप अपने करियर के चॉइस में अभी अंडर प्रिपेयर्ड हैं, तो अपनी प्रिपेयर्डनेस बढ़ाइए। आपका शुभ अंक है आठ यानी कि एट, शुभ कलर है रेड, भाग्य प्रतिशत है 45%। आपको क्या करना है, आप सुबह सुबह भैरव पंचरत्न कवच सुनिए, डिस्क्रिप्शन लिंक बॉक्स में है। अगला, अगली राशि है वर्गो यानी कि कन्या। पार्टनर से लड़ाई होने की आज बहुत संभावनाएं हैं और काफ़ी एग्रेसिव लड़ाई होगी। आपकी मदर को कोई नर्व्स से रिलेटेड आज प्रॉब्लम हो सकती है। घर में कोई पाइप लीकेज हो सकती है या कहीं पे सीलन आने की पूरी संभावना है आज। करियर में भी काफ़ी प्रॉब्लम्स आज आपको हो सकती है, कॉन्फ्लिक्ट्स बहुत होंगे, आर्ग्यूमेंट्स से भरा हुआ दिन आज आपका करियर रहने वा-, करियर में रहने वाला है। बिजनेस करते हैं तो आज थोड़ा बहुत प्रॉफिट आपको हो सकता है। आपका Tarot देख लेते हैं आज का। आपका Tarot है फोर ऑफ पेंटिकल्स। आज आप वेल्थ, मनी, इन सबसे बहुत रिलेटेड, रिलेट, अ, अटैच रहेंगे, रिलेटेड नहीं अटैच रहेंगे, बहुत आपका अटैचमेंट इन चीज़ों से ही रहेगा। आपको ध्यान रखना है कि लालच में आकर आज कोई गलत डिसीजन नहीं लेना है। बहुत, सिर्फ पैसा ही आज आपको अट्रैक्ट करेगा, पैसों की ही बात करेंगे। म्यूचुअल फंड में है तो पूरा दिन उसी को देखते रहेंगे, शेयर्स में है तो पूरे दिन उसी को देखते रहेंगे, सोचते रहेंगे कहाँ पैसा लगाऊं। इससे थोड़ा सा आप, अच्छा बात है आप सोचिए इसके बारे में, लेकिन थोड़ा कम सोचिए, थोड़ा ऐसा नहीं कि हंड्रेड परसेंट ध्यान इन्हीं चीज़ों में आपने लगा देना है। बहुत कंजूस भी रहेंगे आज आप। आज हो सकता है आपको कहीं से ताना ये सुनने को मिल जाए कि भैया आप बहुत कंजूस हो। आपका शुभ अंक है वन, शुभ कलर है डार्क रेड, भाग्य प्रतिशत है 55%। आपको क्या करना है, सुबह सुबह कृष्णाष्टकम ये भजन है, ये आप सुनिए। चलते हैं काल चक्र की सातवीं राशि libra यानी कि तुला पर। आपका बैंक बैलेंस आज बढ़ेगा। आज आप अपनी थोड़ी हॉबीज पे इन्वेस्ट कीजिए, सिर्फ पैसे से नहीं, अपना टाइम भी और एफर्ट्स भी अपनी हॉबीज पे इन्वेस्ट कीजिए, उससे फ़ायदा मिलेगा आपको। आज आप, अ, खर्चा करेंगे, अच्छा खर्चा करेंगे, लग रहा है कि आप कुछ किसी चीज़ पे खर्चा करने वाले हैं। गुस्सा बहुत आएगा आपको, स्पेशली काम से रिलेटेड जो आपका वर्क फील्ड है उसमें कुछ ऐसे इश्यूज हो जाएंगे जिससे आपको गुस्सा काफ़ी आएगा। ओवरऑल आपके घर में आज थोड़ा डिप्रेसिंग सा और अनईजी सा माहौल बना रहेगा। आपकी मदर को आज इन्फेक्शन के बहुत चांसेस हैं और भी कोई हेल्थ प्रॉब्लम हो सकती है, तो उनका ध्यान रखिएगा। आपका Tarot देख लेते हैं। आपका Tarot है नाइट ऑफ स्वॉर्ड्स। एनर्जी आपकी आज काफ़ी हाई रहेगी, स्पेशली वर्क फील्ड में बहुत एनर्जेटिक रहेंगे। अगर कोई टारगेट है आपको, टारगेट वाला आपका काम है, तो उसको अचीव करने के लिए, अपना ऑब्जेक्टिव अचीव करने के लिए बहुत आतुर रहेंगे, फुल ऑफ एनर्जी रहेंगे अपना अपना टारगेट अचीव करने के लिए। <clears throat> कोई डिफिकल्ट सिचुएशन भी यदि आपको मिलेगी तो उसमें भी आप आज जीत हासिल कर लेंगे। यदि आपको कुछ फ्यूचर में सोच रहे हैं कि कुछ बड़े स्टेप लेने हैं, कुछ चेंज करना है, कुछ जॉब से हटकर कुछ बिजनेस करना है, तो एक बात ध्यान रख लीजिए कि आपको अपना कोई लॉयल पार्टनर ढूंढना पड़ेगा जिस पे आप पूरा ट्रस्ट करें, और उसकी शुरुआत आज से ही आप कर दें। आपका शुभ अंक है थ्री, शुभ कलर है लाइट ब्राउन और भाग्य प्रतिशत है 75%। आपको क्या करना है, सुबह सुबह दुर्गा चालीसा का पाठ कीजिए या फिर सुनिए, आपका दिन शुभ रहे। <clears throat> चलते हैं काल चक्र की अगली राशि यानी कि स्कॉर्पियो की तरफ। आज आपके खर्चे बहुत बढ़ेंगे। घर में हो सकता है कोई मंगल कार्य, कोई पूजा अनुष्ठान का योग बने। आप आज बहुत कंफ्यूज्ड रहेंगे। एक बार एक ऐसा थॉट आएगा और दूसरी बार जो थॉट आएगा उससे पूरा opposite, north and south pole, ऐसा आज आपका दिमाग रहेगा। हो सकता है आज आप अपने भाई बहन के घर जाएं या हो सकता है वो आज आपके घर आएं। करियर में बहुत अनसर्टेनिटी रहेगी जिसके कारण आप बहुत फ्रस्ट्रेटेड आज फील करेंगे। आपका Tarot देख लेते हैं आज का। आपका Tarot है एस ऑफ वैंड्स। दिखा रहा है कि करियर पे फोकस रहने के साथ साथ अपने जो पर्सनल डिजायर्स हैं उन पे भी आज आपका फोकस रहेगा। आज आपको अपना <clears throat> passion वो फॉलो करना है, उसके बारे में सोचना है। ऐसा दिखा रहा है ये Tarot कि एक बहुत ही lucky opportunity is round the corner, एक लकी अपॉर्चुनिटी आपको मिलने वाली है, तो अपने कान और आंख खुले रखिएगा।
और अपन be experimental, keep on trying new things. अपना वर्क रिलेटेड कुछ एक्सपेरिमेंट्स करते रहिए, नई चीज़ें ट्राई कीजिए, उससे आपको बहुत फ़ायदा मिल सकता है। आपका शुभ अंक है दो, भाग्य प्रतिशत है पचपन परसेंट और लकी कलर है लाइट ब्राउन। आपको क्या करना है, आज आपको सुबह सुबह हनुमान जी की आरती करनी है या सुननी है। आपका दिन शुभ रहे। चलते हैं कालचक्र की अगली राशि यानी कि धनु, सेजिटेरियस। पूरा फोकस इस वक्त आपका करियर पे ही रहेगा आज के दिन। आप थोड़ी कंफ्यूज्ड रहेंगी अपने करियर को लेकर, अपने करियर चॉइसेस को लेकर आज आप कंफ्यूज रहेंगे। आपके पार्टनर और मदर को आज इन्फेक्शन का खतरा हो सकता है। यदि आप जॉब का ट्राई कर रहे हैं बहुत टाइम से, तो हो सकता है आज किसी मल्टी लेवल कंपनी से, मल्टीनेशनल कंपनी से सॉरी, आपको कोई ऑफर आ जाए या हायरिंग प्रोसेस का आज से इनिशिएट हो जाए। मतलब कि हो सकता है किसी मल्टीनेशनल कंपनी से आपकी जॉब की बातचीत शुरू हो जाए आज, जो पॉजिटिव वे में आपको रिजल्ट देगी। घर में बहुत तनाव वाला माहौल रहने वाला है आपका, एक दूसरे को देखते ही गुस्सा आएगा, ऐसा माहौल आज आपके घर में रहेगा। यह दिख रहा है कि आज आपकी कोई ना कोई इच्छा जरूर पूरी होगी। एनी डिजायर जो बहुत टाइम से था, आज हो सकता है वो पूरा हो जाए। <clears throat> आपका Tarot देख लेते हैं। आपका Tarot है फोर ऑफ स्वॉर्ड्स। कभी-कभी हम बहुत कुछ करते हैं, बहुत कुछ ट्राई करते हैं, बहुत एफर्ट्स डालते हैं, पर उसके रिजल्ट हमें नहीं मिलते। ये कार्ड भी कभी-कभी ऐसा ही कुछ बयां करता है। तो आज आपको क्या करना है, आपने बहुत एफर्ट कर लिए हैं तो आज स्टेप बैक एंड रिलैक्स। आज बहुत मत सोचिए उनके बारे में। jyotish से पता चल रहा है कि आप सोचेंगे, लेकिन दिन की शुरुआत अगर बहुत सोचते सोचते करते हैं तो दिन खत्म खत्म होते होते थोड़ा रिलैक्स कीजिए। आपने अपने एफर्ट्स कर, कर दिए हैं, नियति अपना काम करेगी। तो दिन के मिड के बाद, मिड ऑफ द डे के बाद थोड़ा रिलैक्स कीजिए, सोचिए, आराम कीजिए और असेस कीजिए कि हाँ हमें आगे क्या करना है और हमसे कहाँ गलतियां हुई हैं, तो उस पर वर्क ऑन कीजिए। एक चीज़ आपकी jyotish और Tarot दोनों से मुझे ये दिखाई दे रहा है कि आप किसी तरह की डिल्यूजन में हैं, मतलब कि माया, कुछ चीज़ है जो आपको भ्रमित कर रही है, जो आपको रियलिटी नहीं आप रियलिटी नहीं देख पा रहे हैं। अब वो किस एरिया में है वो आपको सोचना है। आज का आपका शुभ कलर है ऑरेंज, शुभ अंक है थ्री और भाग्य प्रतिशत है 45 परसेंट। आपको गणेश जी का प्रयोग करना है मंत्रों के साथ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। चलते हैं काल चक्र की दसवीं राशि यानी कि कैप्रिकॉन, मकर राशि। धन योग अच्छे बन रहे हैं। अपनी हेल्थ पे आप खर्चा कीजिए, आज हेल्थ पे इन्वेस्ट कीजिए। ब्रदर्स सिस्टर्स, भाई बहन, कजन से आज आपकी लड़ाई हो सकती है। लाइफ में थोड़े ऑब्स्टिकल्स आज आपको मिलेंगे। बिजनेस करते हैं तो आज लाभ की बहुत संभावना है, कुछ ना कुछ बहुत अच्छा अच्छी न्यूज़ आपको मिलेगी। मे बी प्रॉफिट से रिलेटेड नहीं कह रहा मैं, लेकिन कुछ ऐसा होगा जो आपके बिजनेस के लिए फ्यूचर में अच्छा होगा। नींद आपकी पूरी तरह से डिस्टर्ब्ड रहेगी। आपका Tarot देख लेते हैं। टेन ऑफ वैंड्स, अच्छा और बुरा दोनों कार्ड है ये। करियर में कुछ टाइम से बहुत ज़्यादा एफर्ट्स आप दे रहे हैं और बहुत ज़्यादा फोकस बना हुआ है। ओवर वर्क भी आप कर रहे हैं। कभी-कभी आपको ऐसा लगेगा कि आ, सबका काम शायद मैं ही कर रहा हूँ। अपने जॉब करते हैं को कॉर्पोरेट में या किसी और फर्म में, तो लगेगा कि अपने पोर्टफोलियो का काम तो मैं कर ही रहा हूँ, मेरे को दूसरे पोर्टफोलियोज का भी काम सौंपा जा रहा है। पर चिंता मत कीजिए, ये आपको ही आगे जाके हेल्प करने वाला है। इसका फायदा आपको अवश्य नियर फ्यूचर में ही मिल जाएगा। आपका शुभ अंक है छः, शुभ कलर है लाइट ब्लू, भाग्य प्रतिशत सेवेंटी परसेंट। आपको आज हनुमान बाहुक का दो बार सुबह पाठ करना है। पाठ नहीं कर सकते तो सुन लीजिए। आपका दिन शुभ रहे। चलते हैं ग्यारहवीं राशि यानी कि कुंभ राशि की तरफ। <clears throat> हेल्थ आपकी आज अच्छी नहीं रहेगी, हो सकता है हॉस्पिटल के चक्कर लगाने पड़े। सेविंग्स से आज कुछ खर्चा होने वाला है, जो बचा के रखा हुआ है उसमें से थोड़ा बहुत खर्चा आज होगा। आपके बच्चों को एंग्जाइटी इश्यूज आज हो सकते हैं, बच्चों को चोट भी लग सकती है, बच्चों का इन्फेक्शन का भी खतरा है, तो बच्चों का आज अपने ध्यान रखिएगा। यदि आप एकेडमिक फील्ड में हैं, एकेडमिक फील्ड में आपका करियर है तो, तो आज आपका दिन अच्छा है, अदरवाइज बहुत कॉन्फ्लिक्ट्स आपको आज आने वाले हैं। आपका Tarot देख लेते हैं आज का। आपका Tarot है नाइन ऑफ पेंटिकल्स।
फाइनेंशियली अच्छा दिन रहेगा। इनकम सोर्सेस, इनकम के सोर्सेस बढ़ सकते हैं। आज आपको क्या करना है, पैसा जो कमाया हुआ है या आज जो पैसा आया है, आएगा या संभावनाएं बढ़ेंगी, तो थोड़ा उसको एंजॉय भी कीजिए। कुछ लग्जूरियस चीज़ खरीदने की सोच रहे थे बहुत दिन से, तो आज खरीद डालिए। अगर चलो यदि बजट बन रहा है तो, पैसा आया है तो, तो खरीदिए, पैसे को एंजॉय भी कीजिए, उससे आपको आज आनंद मिलेगा। आपका शुभ अंक है सेवन, भाग्य प्रतिशत है एटी परसेंट और शुभ कलर है ऑफ वाइट। आपको क्या करना है, आपको तुलसी जी की पूजा करनी है सुबह, तुलसी जी को जल चढ़ाना है और लक्ष्मी जी की आरती गानी है या सुन सकते हैं। आपका दिन शुभ रहे। चलते हैं काल चक्र की आखिरी राशि यानी कि पाइसिस पे। आज आपको गुस्सा बहुत आएगा। घर में बीमारी एंट्री करती हुई दिख रही है, यानी कि आपके घर वालों को आज को, कोई ना कोई डिजीज पकड़ सकती है, स्पेशली आपकी मदर को। करियर के लिए आज आपका बहुत अच्छा दिन नहीं है, कंफ्यूज्ड रहेंगे करियर चॉइसेस को लेकर पूरे दिन। टेम्पररी है, डोंट वरी। आपके पार्टनर को उनके करियर में आज कोई अनएक्सपेक्टेड न्यूज़ मिल सकती है। पॉजिटिव नहीं कहूंगा, थोड़ी नेगेटिव होगी। आपका लक आज थोड़ा आपका साथ दे सकता है। चलते हैं आपके Tarot की तरफ। आपका Tarot है टू ऑफ कप्स। क्या दिखाता है ये? ये बोलता है इमोशनली आज अपने पार्टनर के साथ आप अच्छा फील करेंगे। आज अपने पार्टनर के साथ टाइम स्पेंड कीजिए, आपको बहुत अच्छा फील होगा। आपको उनको स्पेशल फील कराना है, अपने रिलेशन को ग्रो करने के लिए उनको स्पेशल फील कराइए। आज उनको कॉन्फिडेंस दीजिए। कभी-कभी हो सकता है आपकी तरफ से उतना कॉन्फिडेंस नहीं दिया जा रहा हो उनको कि वो पूरे हंड्रेड परसेंट श्योर हों कि हाँ you are the right person for him और हर। तो उनको कॉन्फिडेंस दीजिए कि हाँ आप भी उतने ही कमिटेड हैं। आज म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग आप दोनों की बढ़ेगी। आपका शुभ अंक है आठ यानी कि एट, शुभ कलर है ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत है 55%। आप आज सुबह शिव चालीसा का पाठ अवश्य कीजिए। तो ये था बारह राशियों का हाल 26 april 2021 मंडे का। video पसंद आई हो तो लाइक अवश्य कीजिएगा।
कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय लिख के ज़रूर जाइएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। यहाँ आपको daily predictions, weekly predictions, monthly prediction के साथ साथ jyotish पे कई वीडियोस मिल जाएंगी। साथ ही तंत्र मंत्र, देवी देवताओं की उपासना और विविध सब्जेक्ट्स पर बहुत वीडियोस आपको इस चैनल पर मिलेगी। तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कीजिए और दूसरों से सब्सक्राइब करवाइए। तो मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। आपका दिन शुभ रहे। ओम नमः शिवाय।